दशेरह के दिन ये चीज अवश्य ही खरीद लाएं इस चीज को खरीदने मातर से ही आपकी गरीबी मिट जाएगी आपके अच्छे दिन शुरू हो जाएंगे आपकी बरकत होगी आपकी तरक्की होगी और आपके घर में खुश नुमा माहुल वर्ष भरा रहेगा आपके समूल शत्रूं का नाश होगा आपको शनी देव की क्रपा प्राप्त होगी तो आइए जानते हैं वो चीज कौन सी है जो आपको घर में लानी चाहिए जिसको आपको रखना चाहिए घर में लाकर और शुब मूरत में आपको लेकर आना चाहिए मेरे चनल में आपका बहुत स्वागत है आशा करती हूँ सुखी होंगे संपन होंगे और लाइफ को इंजॉय कर रहे होंगे भगवान इसी तरह आपको सारी खुशियां देता रहे मेरा आशिरवाद सदयव मेरे विवर्स के साथ सब्सक्राइबर के साथ और यूट्यूबर के साथ होता है भगवान उनको सदा खुशियों से ओत प्रोत रखे सदा सराबोर रखे यही आशिरवाद और दुआ मेरे मन से उनके लिए निकलती है तो आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं लेकिन इससे पहले निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब करिये बैल बटन दबाईए और आल पर क्लिक करिये जिससे इसी तरह की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहे और आप लाभनवित होते रहे आईए वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आपको क्या लेकर आना है घर में जिससे आपकी समरदी दिन, दूनी, राच, चौगनी बढ़ती रहे तो आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आप प्रारम करते हैं आपको बताना मित्रों इस दिन राम दर्वार की तस्वीर लाकर आप अपने घर में रखते हैं तो बहुत उत्तम दिन होता है और राम दर्वार की तस्वीर आपको अवश्य ही रखकर पूजा के लिए रखनी चाहिए इस दिन अपाराजिता का पौधा लगाना बहुत ज़्यादा शुब होता है ऐसा कहते हैं कि अपाराजिता का पौधा जिस घर में होता है उस घर में कभी भी गरी भी नहीं आती है और सदा स्वास्ते उत्तम रहता है इस दिन ऐसा कहा जाता है कि सुबह सुबह अगर आपको नीलकंट पक्षी के दर्शन में हो जाएं या नीलकंट पक्षी आपके सपने में आ जाएं या नीलकंट पक्षी की आप तस्वीर भी देख लें तो आपका जो घर होता है वो धन व्रद्धी से ओत्पुरत हो जाता अगर आप इस दिन शूब मुरत में जोकी दो बच कर एक मिनिट से दो बच कर 47 मिनिट से है 47 मिनिट तक है अगर आप शमी का पौधा अपने घर में लाकर लगा देते हैं तो आप पर शनी देव को पित नहीं होते और शनी देव की क्रपा हमेशा आपके जीवन में बनी रहती है और शनी देव आपको माला माल कर देते हैं। क्योंकि शम्मी का जो पौधा होता है उसमें शनी देव की क्रपा बस्ती है और शनी देव का प्रतीक होता है तो शम्मी का पौधा आपको अवश्य लगाना चाहिए चाहे छोटा लगाएं चाहे बड़ा लगाएं लेकि शम्मी का पौधा आपको लगाना चाहिए और उसको जल से सीचना चाहिए उसके उपर मतला उसके समक्ष अगर आप किसी भी तेल का दीपक लगाते हैं तो आपके घर में शनी देव कुपित नहीं होते और शनी देव का आशिरवाद आप पर हमेशा बना रहता है। अगर आप ऐसा शमी का पौधल आते हैं जिसमें पुष्प भी आ रहे हों तो फिर कैना ही क्या है। तो मैंने इतनी सारी जानकरी दी अगर आपको जरासी भी जानकरी पसंन आई हो तो लाइक जरूर करना शेयर करना ऐसी जानकरी को और वीडियो देखने के लिए मेरे चनल डॉक्टर ओमश्री को सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब करने से मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाती है और आपको लाब की प्राप्ति कराती है आप मेरे वीडियो यूट्यूब पर देखने के लिए टाइप कर सकते हैं मेरे वीडियो आपके सामने आजाएंगे जो आपको तरह तरह से लाभनवित करेंगे मेरे 4000 से भी ज़्यादा वीडियो यूट्यूब पर अवेलेबल है जो विभिन विश्यों पर मैंने बनाए हैं तो आपको इनका लाब लेना चाहिए आप मुझसे जोतिश्य परामश लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में इमेल आईडी के जरिये संपर्क कर सकते हैं 1000 में मैं दो सवालों के जवाब फिल हाल दे रही हूँ तो ये आफर थोड़े ही समय के लिए है और रश्ट से बचने के लिए आप तुरन संपर्क करिए एक छोटी से सलाह आपके संपूर्ण जीवन को परिवर्टित कर सकती है तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएगा